मैं तो Israel के प्राइम मिनिस्टर को कहूंगी कि ऐसा चट्टान बनाओ, ऐसा मैदान बनाओ गाजा पट्टी को कि आने वाले 5 साल के बाद वर्ल्ड कप वहां पर हो। कि अगर गुस्ताखे रसूल की सज़ा हो सकती है तो अपमान राम की सज़ा क्यों नहीं हो सकती है? अपमान भगवान की सज़ा क्यों नहीं हो सकती है? अपमान सनातन धर्मा की सज़ा क्यों नहीं हो सकती है? और Israel ने बहुत अच्छी बात कही है, एकदम एक पिता के स्वरूप कही है। एक घर में जैसे पिता गार्जियन होता है, उसी तरीके से देश का प्रधानमंत्री गार्जियन होता है। मुखिया के जैसा बात कहा है उन्होंने कि तुमने छेड़ा है, अब हम छोड़ेंगे नहीं। मेरा इस्लाम खतरे में है, मेरा इस्लाम खतरे में है। भैया कैसा इस्लाम है तेरा? तू तो खुद कह रहा है कि तेरा इस्लाम बहुत कमज़ोर है। सनातनी तो कभी नहीं कहते हैं कि मेरा धर्म खतरे में है, क्रिश्चियन तो कभी नहीं कहते कि मेरा धर्म खतरे में है, यहूदी तो कभी नहीं कहते कि मेरा धर्म खतरे में है, पारसी तो कभी नहीं कहते कि मेरा धर्म खतरे में है।
नमस्कार दोस्तों, मैं राजवीर शाह और आप देख रहे हैं the newspaper. दोस्तों, Hamas और फिलिस्तीन को लेकर लगातार बहस तेज होती जा रही है। भारत ही नहीं, भारत के बाहर भी कोई Hamas के साथ खड़ा है, कोई Israel के साथ खड़ा है और बहुत से लोग Hamas के साथ हमारे भारत में भी खड़े हैं। और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ सीधा Nazia Elahi Khan जी जुड़ी हुई हैं। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हर हर महादेव, नमस्कार।
मैम, Hamas के साथ हमारे भारत में बहुत से ऐसे लोग हैं जो खड़े हैं, कैसे देखती हैं आप और क्या सोचती हैं जो लोग Hamas को लेकर लगातार कह रहे हैं कि Hamas के साथ गलत हो रहा, आपका नज़रिया क्या है?
अब जब कुरान ही कह रहा है कि हज़रत इब्राहिम ने बुतों को तोड़ा था, अब जब कुरान ही कह रहा है कि प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा था कि अगर कोई यहूदी धर्म परिवर्तन ना करे, इस्लाम कबूल ना करे तो उसका सर कर सकते हो, कर दो। तो जब ये ऑर्डर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था तो वही फ़लस्तीन और Hamas कर रहा है, यही कर रहा है। और मैं पूछना चाह रही हूँ कि हमारे भारत में भी तो 76 साल से यही चूरन बांटा जा रहा है ना कि आतंकवादियों की कोई ज़ात नहीं होती है। तो मैं ये जो याकूब मेमन के जनाजे के नमाज पढ़ रहे थे, इन्होंने तो चिल्लाकर बताया ना कि एक आतंकवादी के जनाजे की नमाज पढ़ रहे हैं। अफजल गुरु के लिए जो सर्वोच्च न्यायपालिका के बाहर जो चिल्ला रहे थे कि अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है, तो मुसलमानों ने तो चिल्लाकर बताया ना कि एक टेररिस्ट के पक्ष में खड़ा है। हमारा सर्वोच्च न्यायपालिका निर्भया के बलात्कारियों के लिए सुबह 6 बजे तक खुला था ना, खुला था ना। आफ्ताब ने श्रद्धा की बोटियां की ना, तो आफ्ताब बता रहा था ना कि वो मुसलमान है। ये जो हर गली हर कूचे में जो लव जिहाद होता रहता है, ये क्यों होता है? हालांकि स्पेशल मैरिज एक्ट है, तो ये तो मुसलमान बता रहे हैं ना कि वो मुसलमान हैं और वो लव जिहाद कर रहे हैं।
लेकिन मैम, आपने देखा होगा कि Hamas को लेकर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के बहुत सारे छात्र झंडा लेकर निकले और Hamas के साथ खड़े हो गए, फिलिस्तीन के साथ खड़े हो गए। क्यों ऐसा हो रहा है? भारत में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हम आतंक का विरोध कर रहे हैं, हम Israel के साथ खड़े हैं, लेकिन भारत के ही बहुत सारे मुसलमान हैं जो Hamas के साथ और फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं।
भारत के मुसलमानों ने कभी संविधान माना? भारत के मुसलमानों ने कभी कानून माना? भारत के मुसलमान सिर्फ फ्रीडम ऑफ स्पीच मानते हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मानते हैं और फंडामेंटल राइट्स मानते हैं। लेकिन यही फंडामेंटल राइट्स के सारे आर्टिकल्स अगर सनातनी कह दें तो फिर इनको बुरा लग जाएगा, इनको बहुत बुरा लग जाएगा। आज अगर मैं खड़े होकर के कहती हूँ कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बीवियाँ नहीं थी, झूठ फैलाया गया है, उनकी 9 बीवियाँ थी, ये कुरान कह रहा है, तो मैं दूसरे दिन नारा लग जाएगा कि नाजिया का सर तन से जुदा। तो जो लोग कुरान के खिलाफ जाकर के मज़ार परस्ती कर रहे हैं उनका सर तन से जुदा क्यों नहीं होना चाहिए? जो लोग कुरान के खिलाफ जाकर के फ़िरका परस्ती कर रहे हैं उनका सर तन से जुदा क्यों नहीं होना चाहिए? जो लोग मज़ार के नाम पर लाखों करोड़ों अरबों चंदा उठा रहे हैं उनका सर तन से जुदा क्यों नहीं होना चाहिए? जो लोग मुसलमान को सामने रख करके अपनी अपनी दुकान चला रहे हैं उनका सर तन से जुदा क्यों नहीं होना चाहिए? जो नासिर खान बलात्कार करके निकाह पड़ता है बाहर, जेल से बाहर आने के बाद, और उसके निकाह का वलीमा का बिरयानी खाने के लिए सारे मुसलमान लाइन लगा करके लहंगा और चोली पहन कर जाते हैं, उस नासिर खान के खिलाफ सर तन से जुदा का नारा क्यों नहीं लगता है? देखिए, मैं Israel और फ़लस्तीन के बीच के दरमियान का एक ही बात कहूँगी कि मुसलमान जो कौम है ना, ये बड़ी जज्बाती कौम है, बड़ी जज्बाती कौम है और एक जज्बा भी है इनमें।
जी।
हम तो सर धड़ से जुदा कर देंगे, मेरा इस्लाम है, मेरा इस्लाम खतरे में है, मेरा इस्लाम खतरे में है। भैया कैसा इस्लाम है तेरा? तू तो खुद कह रहा है कि तेरा इस्लाम बहुत कमज़ोर है। सनातनी तो कभी नहीं कहते हैं कि मेरा धर्म खतरे में है, क्रिश्चियन तो कभी नहीं कहते कि मेरा धर्म खतरे में है, यहूदी तो कभी नहीं कहते कि मेरा धर्म खतरे में है, पारसी तो कभी नहीं कहते कि मेरा धर्म खतरे में है। तो इस्लाम ही सिर्फ क्यों खतरे में आता है? क्या वजह है जो इस्लाम खतरे में आता है? और क्या वजह है कि जब कुरान के अंदर की सच्चाई कोई बोलता है तो उसके लिए गुस्ताखे रसूल की सज़ा निकल जाती है? क्या वजह है? आज मैं पूछना चाहती हूँ कि अगर गुस्ताखे रसूल की सज़ा हो सकती है तो अपमान राम की सज़ा क्यों नहीं हो सकती है? अपमान भगवान की सज़ा क्यों नहीं हो सकती है? अपमान सनातन धर्मा की सज़ा क्यों नहीं हो सकती है? हर बार कोई बाबर आएगा और राजपूतों का गला काटेगा, हर बार कोई औरंगजेब आएगा मंदिरों को तोड़ेगा और सनातनी चुप रहेंगे कब तक?
लेकिन बात आज हम Hamas और Israel की कर रहे हैं। ओवैसी साहब कहते हैं कि मुसलमानों के साथ अत्याचार हो रहा, पूरी दुनिया देख रही है और पूरी दुनिया खाली हंस रही है, कुछ कर नहीं रही है। Hamas में जो लोग हैं वो मारे जा रहे हैं, भी बच्चे हैं और औरतें हैं मारी जा रही हैं, उनके साथ ओवैसी साहब खड़े हैं ना Hamas के साथ।
देखिए, जोड़ा ओवैसी, एक असदुद्दीन ओवैसी है और एक अकबरुद्दीन ओवैसी है। Israel और Palestine के जंग को लेकर के नफरत की जो चूरन वो हर लोकसभा इलेक्शन के वक्त जो वो बाजार खोलते हैं, अपना दुकान खोलते हैं नफरत के चूरन की, वो इस बार इन्होंने Israel और फ़लस्तीन के वॉर के कंधे पर रख करके खोल दिया है। और इस बात से कोई दो राय नहीं है कि मुसलमान उनके सपोर्ट में खड़े हुए हैं और मुसलमानों ने हमेशा गलत चीज़ों का सपोर्ट किया है। अभी मैं आपको क्लियरली बता देती हूँ कि यही मुसलमान भारत के हिजाब का जब मैटर आया था तो औरतों को हिजाब पहनाने के लिए लुंगी उठा उठा करके मिचल मीटिंग कर रहे थे, लेकिन आज जब Israel की बहू बेटियों को नंगा करके न्यूड परेड कराया जा रहा है, आज जब Israel की बहू बेटियों के साथ बलात्कार किया जा रहा है, आज जब Israel की बहू बेटियों को और बच्चियों को ये नहीं देखा जा रहा है कि वो 6 साल की है कि 5 साल की है, उसकी आबरू से खेला जा रहा है, वो भी अल्लाह अकबर के नारे के साथ, तो भी ये फ़लस्तीन के सपोर्ट में है। अब आप सोचिए कि इनका शैतानी दिमाग कितना खराब है कि एक तरफ भारत में लड़ रहा है असदुद्दीन ओवैसी कि हिजाब पहनाओ हिजाब पहनाओ, और दूसरी तरफ लड़ रहा है कि फ़लस्तीन को और Hamas को सपोर्ट करो क्योंकि उसने अल्लाह अकबर के नारे पर उतारा है कपड़ा। मैं तो देश गिनती करा सकती हूँ, सीरिया, लीबिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और अभी फ़लस्तीन, Hamas, गाजा और गाजा। और मैं तो Israel के प्राइम मिनिस्टर को कहूंगी कि ऐसा चट्टान बनाओ, ऐसा मैदान बनाओ गाजा पट्टी को कि आने वाले 5 साल के बाद वर्ल्ड कप वहां पर हो, ऐसा बनाओ जी, ऐसा बनाओ, अंत होना चाहिए।
वर्ल्ड कप वहां पे हो,
हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने क्या कहा था? पाकिस्तान के हाथ में कटोरा देंगे, आया ना कटोरा, फाका कशी हुई ना। हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने क्या कहा था? घर घुस के मारेंगे। पता नहीं कौन स्पाइडरमैन है जो पाकिस्तान के घर में घुस करके एक एक करके विकेट डाउन कर रहा है, 1 2 3 4 5 ऐसे।
लेकिन पाकिस्तान भी तो Hamas के साथ खड़ा है
हाँ, पाकिस्तान तो खड़ा रहेगा ही, लीजिए कर लीजिए बात। ये पाकिस्तान भी तो अजमल कसब पैदा करता है, पाकिस्तानी तो अपने गारों में रोटी बोटी देता था उसामा बिन लादेन को, पाकिस्तानी तो अभी भी हाफिज सईद को पाल रहा है। पाकिस्तान टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बनाता है, पालता है, स्लीपर सेल बनाता है, पालता है, और तो उसको एक बुरे आदमी को बुरा आदमी ही पसंद आएगा ना, अच्छा आदमी तो कभी पसंद नहीं आएगा।
जी। लेकिन आपने देखा जिस तरह 56 कंट्रियां हैं मुसलमानों की, उन्होंने भी कहा है कि Hamas के साथ गलत हो रहा है, बच्चे मारे जा रहे हैं, Israel उनके साथ क्रूरता कर रहा है, पूरी की पूरी 56 कंट्रियां एक साथ खड़ी हो गई हैं।
देखिए, सऊदी अरबिया ने ऐसी कोई बात नहीं कही है। मैं भारत में इस्लाम के मानने वाले से एक आग्रह करूंगी कि सऊदी अरबिया जैसे इस्लाम के नाम पर पनिशमेंट देता है, इस्लाम के हिसाब से वैसा ही पनिशमेंट अगर देना चाहते हो तो मैं डेटा दे देती हूँ, सारे मुसलमान बलात्कारियों को खड़ा करो और सर तन से जुदा करो। और सऊदी अरबिया ने साफ लफ्ज़ों में कहा है कि Hamas ने पहल की थी और फ़लस्तीन ने फंड किया है, ये गलत हुआ है। ये सऊदी अरबिया, अच्छा आप फ़लस्तीन का जो प्रेसिडेंट है मोहम्मद अब्बास, उसने यूएन से भीख क्यों मांगा?
कि Israel को रोको, Israel को रोको, अब तो स्टॉप करो। क्यों मांगा? क्योंकि उसको समझ में आ गया कि ये पूरी दुनिया जानती है कि Israel का डिफेंस मिनिस्ट्री और डिफेंस डिपार्टमेंट इस पूरे दुनिया में सबसे बेस्ट है। और Israel ने बहुत अच्छी बात कही है, एकदम एक पिता के स्वरूप कही है। एक घर में जैसे पिता गार्जियन होता है, उसी तरीके से देश का प्रधानमंत्री गार्जियन होता है। मुखिया के जैसा बात कहा है उन्होंने कि तुमने छेड़ा है, अब हम छोड़ेंगे नहीं।
आपने मुखिया की बात की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से Israel का समर्थन किया, लोग उनको भी ट्रोल करने लगे कि फ़िलिस्तीन के साथ अटल बिहारी वाजपेयी थे तो फ़िलिस्तीन के साथ खड़े थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए तो Israel के साथ खड़े हो गए।
देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी जी तो ये भी चाहते थे और सुषमा स्वराज जी ये भी चाहती थी कि भारत के हर एक स्कूल में भगवत गीता पढ़ाई जाए। अटल बिहारी वाजपेयी जी तो ये भी चाहते, उन्होंने ये भी कहा था कि सोनिया जी जब कोसों दूर इटली में रहती थी तब भी ये संविधान चलता था, तब भी ये संसद चलता था और तब भी हम यहाँ पर पार्लियामेंट में आते थे और तब भी यहाँ सरकार बनती थी। आज इनका इंटरफेयर हम बर्दाश्त नहीं करेंगे।
लेकिन भारत में जो Hamas का समर्थन कर रहे हैं उनको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि आपके लाखों फॉलोअर्स हैं, वो लोग कह रहे हैं कि भारत में Hamas का जिस तरह से विरोध किया जा रहा है, मीडिया Hamas को आतंकवादी दिखा रही है और बहुत से लोग हैं, थोड़ी मात्रा में नहीं है जो Hamas के साथ खड़े, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करती हूँ और मेरी माँ का नाम है भारत। मैं भारत माता बोलती हूँ। मेरे भारत का अपमान जो भी करेगा मैं उसके खिलाफ हूँ। मेरा धर्म संविधान है, मेरे संविधान की विरोधिता जो भी करेगा मैं उसके खिलाफ हूँ। मैं मुसलमान हूँ, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मैं पढ़ती हूँ, 5 वक्त नमाज पढ़ती हूँ, लाली बॉर्डर से बहुत दूर रहती हूँ, लेकिन जिहादियों के समर्थन में मैं कभी नहीं आ सकती। मुसलमान बलात्कारियों के समर्थन में मैं कभी नहीं आ सकती हूँ, मर्डरर के समर्थन में मैं कभी नहीं आ सकती हूँ, जो मुसलमान लव जिहाद करते हैं उनके समर्थन में मैं कभी नहीं आ सकती हूँ, जो औरंगजेब मंदिर तोड़ता है मैं उसके समर्थन में कभी नहीं आ सकती हूँ। एक सफ़ेद बिल्डिंग है आगरा में जिसको शाहजहां ने प्रेम की निशानी बनाई थी। इतिहास के पन्नों को खोलिए, पता चलेगा कि ये जो जज्बे वाले कौम के जो शाहजहां बादशाह है ना, उन्होंने मुमताज़ की छोटी बहन, बड़ी बहन, चचेरी बहन, ममेरी बहन सबसे शादी कर डाली थी। तो ऐसा प्यार का चाहिए निशानी आपको, या भारतवासियों को चाहिए ऐसे प्यार की निशानी? मैं ये चाहूंगी कि मेरे पति की शादी, मेरे शौहर की शादी मेरी बड़ी बहन से भी हो जाए, मेरी छोटी बहन से भी हो जाए। आंखें खोलनी पड़ेंगी मुसलमानों को। पहला व्यक्ति आया है हमारे भारत में मुखिया बन करके श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जिसने मुसलमानों को एहसास दिलाया कि किसी के तुम मत बनो, किसी के पाल मत बनो, अपनी जिंदगी में खड़े हो जाओ, पढ़ो लिखो और आगे बढ़ो, अपना फैसला खुद करो।
आप प्रधानमंत्री के बयान के साथ हैं, लेकिन एक बात और सवाल यहाँ पर खड़ा होता है कि कांग्रेस पार्टी ने जिस तरह से फिलिस्तीन के साथ सॉलिडारिटी दिखाई है, वो भी तो इस देश की पार्टी है।
आप कांग्रेस के बारे में बात कर रहे हैं। कुछ दिन पहले हमने देखा था कि किसान महिलाओं के साथ बैठ करके प्रियंका गांधी कह रही हैं कि हम लोग ब्राह्मण हैं और दही में मसाला बना करके हम लोग खाते हैं, प्याज अदरक लहसुन मिर्ची नहीं खाते हैं। और उसके 5 दिन के बाद हमने देखा कि राहुल गांधी लालू प्रसाद के साथ मटन बना रहे हैं और प्रियंका वाड्रा जो है वो खा रही हैं। ये ब्राह्मण है, ठीक है। न्यूज़ क्लिक, ठीक है, जिस चाइना का बोतल भी हम लोग लेना नहीं चाहते हैं प्लास्टिक का, आज राष्ट्रवाद बनकर करके जो पत्रकार घूमते थे, आज उनका जो सच है वो सब सामने आ गया।
जी,
बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, ठीक है, सब सच सामने आ गया। कांग्रेस का ज़माना था तब अजमल कसब आता था, कांग्रेस का ज़माना था तब पार्लियामेंट में अटैक होता था टेररिस्ट, कांग्रेस का ज़माना था तब याकूब मेमन यहाँ पर पलता पुसाता था और उसकी जनाजे की नमाज होती थी, कांग्रेस का ज़माना था तब बलात्कारियों के लिए सर्वोच्च न्यायपालिका सुबह के 4 बजे तक खुला रहता था। तो वैसा ज़माना चाहिए क्या? नहीं चाहिए ना। तो राहुल गांधी जी तो जाहिर सी बात है कि सपोर्ट तो करेंगे, समर्थन तो करेंगे। अब आपने कहा फ़लस्तीन का और Hamas का समर्थन कर रहे हैं 28 माथा के रावण वाले विपक्षी। आप ये
रावण को लेकर आपने देखा कितनी कंट्रोवर्सी हो गई।
हो जाए, मुझे क्या मतलब है? मुझे मुसलमान बंगाल में प्रोस्टिट्यूट बोलता है तो मैंने तो कोई कंट्रोवर्सी नहीं करी। मेरा क्या व्यक्तिगत कोई रिस्पेक्ट नहीं है क्या? और राहुल गांधी जी का बहुत रिस्पेक्ट है। याद ये ना भूले राहुल गांधी जी कि प्रियंका वाड्रा के हस्बैंड के पास जो सिक्योरिटी है ना, वो हमारे ही टैक्स के पैसे से है। वो है क्या? उसने देश के लिए क्या किया है? क्या किया है उसने देश के लिए? और आपने कहा कि विपक्षी क्यों साथ में खड़ा है फ़लस्तीन और Hamas के। 1955 में जब सऊदी अरबिया का बादशाह आया था ना, तो मंदिरें ढक दी गई थी और ला इलाहा का बैनर लगाया गया था। अब समझ में आ गया कि विपक्षी क्यों है फ़लस्तीन और Hamas के पक्ष में। देखिए, हर का एक वक्त आता है और अब वक्त आया है कि जिहादियों का सर्वनाश होना चाहिए। मैं एक बात आपको कह देती हूँ, जब बांसुरी वाले आपके कृष्ण भगवान ने महाभारत कर लिया, जब वनवास वाले राम भगवान ने रावण को ख़त्म कर दिया रुद्राक्ष के साथ, अब आप लोगों को भी अपने भगवान के लिए खड़ा होना पड़ेगा, इस हिंदू राष्ट्र के लिए खड़ा होना पड़ेगा, इस सनातन धर्म के लिए खड़ा होना पड़ेगा। भाई मुगल का जमाना रहा, ठीक है, फिर गांधी परिवार रहा। पहली बार तो कोई आकर के कह रहा है जय सिया राम। पहली बार 9 साल में तो पता चल रहा है कि जनगण मना का महत्व क्या है। देखिए ठरके आजम बाबर आजम आया तो कैसा पूरा ग्राउंड का 13 लाख आदमी, विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम में कैसे हमारा राष्ट्र संगीत सुनाया गया और गाया गया। कितना गर्व चौड़ा हुआ, हसीना गर्व से चौड़ा हुआ हमारा। समझ में आ रही है बात? पहली बार कोई कह रहा है कि जियो।
मैं एक पर्सनल सवाल आपसे लेना चाहूँगा, जिस तरह से आप बोलती है, क्योंकि आपका पर्सनल सवाल है, डर नहीं लगता आपको?
देखिए, मैं उर्दू जानती हूँ, फारसी अरबी जानती हूँ। एक नुक्ते से खुदा जुदा होता है, तो जब एक नुक्ते से खुदा जुदा हो सकता है, मैं मरूँ या ना मरूँ, या मेरा बलात्कार बंगाल में हो जाए, मैं 10 लाख नाजिया पैदा कर चुकी हूँ, ये मैं जानती हूँ। 10 लाख मुसलमान नाजिया मैंने जन्म दे दिया है, ये मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ। और अब सामना करना पड़ेगा जितने भी कट्टरवाद हैं, जितने भी इस्लाम वाले जो आज दुर्नीति और कुप्रथाओं में धसे मरे हैं, उनको उन 10 लाख नाजिया का सामना करना पड़ेगा। क्योंकि कुरान ने साफ लफ्ज़ों में मज़ार परस्ती, मज़ारी बाबा सबको गुनाह करार दिया है।
गुनाह करार दिया। Thank you, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, जिस तरह से आपके कहने पर आप नाज़िया खान जी का इंटरव्यू देखना चाहते थे Hamas और Israel को लेकर, आपके सामने हम ले आए हैं नाज़िया खान जी को। आपने सुना, उनके वक्तव्य को सुना, कैसे उनकी सोच है इस समय इस मामले को लेकर आपके सामने है। बहरहाल बने रहिए the newspaper के साथ। मैं हूं राजवीर शाह, जय हिंद।